अगर आप भी अपने computer के screen का या अपने desktop का screen sort लेना चाहते हैं तो यह वीडियो खास आपके लिए अब आईए हम जानते हैं कि अगर हमें अपने screen का screen sort लेना हो तो हम कैसे लेंगे तो सबसे पहले अगर हमें अपने पूरे screen का screen sort लेना हो तो उसके लिए हमें keyboard से प्रेस करना है print screen की को यानि कि हमें keyboard से प्रेस करना है print screen की को अब उसके प्रेस करने के बाद यानि उसकी को प्रेस करने के बाद अब हमें जाना है start पर और यहां से जो हमारा MS Paint होता है उसे open कर मस्त करने के बाद अब हम्हें क्या करना है किभूर्ड से प्रेस करना है है करना हमें कुछ खुर करना हो या कुछ या तो ऊसके इसर नहीं करना सकते और नहीं करना सब्सक्राइब से सेब Ark करने के बाद आपके दवरा ये जो इसके रिया गया-घी किस्ट करने के stereo और늬 भी आप सेप करेंगे वह आपको वहाँ पर आ जाएगा अब हम देख लेते हैं जो हमारा स्कीन सौट है वह आया है कि नहीं तो देखें यहाँ पर हमने जो एस के नाम से फाइल को से पिया था वह अब हमारा यहाँ पर दिख रहा है अगर आपको इसको ओपन करना हो तो आप इसे ओपन करका देख भी सकते हैं कि हमारा स्कीन सौट जो लिया गया था वह स्टेफ है कि नहीं ठिक अब आता है नेक्ष हमारा दूसरा अगर हमने क्या करना अपने नुसार फिक्स एरिया का स्कीन सौट लेना जैसे हमारा जो आइकन दिख रहा है हमें सिप इसका स्कीन अब सब्सक्राइब सब्सक्राइब यहां से सेब कर देना है जब आप इसे सेब कर देने के बाद अब इसको जहां पर भी रखना हो वह आप एरिया इसको select कर लिए तो मैं desktop पर रखना चाहता हूँ तो यहां से desktop को ले लेता हूँ अब desktop को लेने के बाद अब हमें क्या करना है से save अले अपने पर click कर देना तो हमारा यह जो file होगा वो save होगा अगर इसे भी देखना हो तो आप यहां से इसे देख सकते हैं देखने लिए आपका जो screenshot है वो हो चुका है ठीक है अब हम आरा next option आता है आने कि तीसरा screenshot लेना अब इसका प्रयोग हम वैसे option के लिए करते हैं जिसका screenshot हम normal तरीके से नहीं ले पाते हैं तो आये उसका screenshot लेना चाहते हैं कैसे लिया जाता है जैसे कि यहां आपतर हमारा जो दीख रहा है अब हमें क्या करना है इसका screenshot लेना हो तो अगर हम नार्मल तरीके से लेना चाहेंगे तो screenshot नहीं ले पाएंगे अगर हम full screen का screenshot लेते हैं तो पूरे screen का screenshot हो जाएगा तो हमको सेट करने में फिनोग करने में पुड़ा time लगता है लेकिन अगर हमें stiff direct इसी का screenshot लेना हो तो हम कैसे लेंगे तो उसके लिए आपको open करना है print screen यानि sniffing tool जो आपको होता है यानि यह जो tool आपको दिख रहा है बस यहां से इसको ले लेना है यानि इस option को ले लेना है लेने के बाद यहां से आपको क्या करना जो cancel वाला option दिख रहा है यहां से इसे cancel कर देजेगा cancel करने के बाद अब आपको क्या करना है अपने desktop पर mouse का right button क्लिक करना है अब यह option आपका जब आ जाएगा अगर मालिक यहां से हम new करते हैं new करका इसका screen sort लेना चाहेंगे तो आप नहीं ले पाएंगे क्योंकि वो हट जाएगा तो हम कैसे लेंगे ठीक है तो यहां से आपको cancel कर देना है cancel करने के बाद इस option पर यानि desktop पर right click करना है तो आपका यह option होगा वो आ जाएगा अब आपको क्या करना है keyboard से press करना है control प्रस print screen यानि control के साथ print screen option को press करना है यानि जो हमारा key होगा print screen उसे press करने के बाद अब देखिए आपका जो screen sort है लेने के लिए तयार हो चुका है अब आपको क्या करना है यहां से जितने भी area यानि अगर हमें यहां से लेना हो हम क्या करेंगे यहां से mouse का left button क्लिक किये इस तो से scroll कर लेंगे तो हमारा जो यह area होगा यानि जो हमारा जिसका screen sort लेना है वो area हमारा selected हो जाएगा अब जैसे ही यहां पर selected होगा अब यहां पर इसका screen sort हम ले लिए अब यहां से हमको इस file को save करना तो file में जाएंगे और यहां पर save पर जाएंगे save पर और यहां से जिस भी नाम से save करना हो वो नाम हमें आपर देंगे ठीक है देने वाद यहां से इसको जहां पर भी रखना हो वहां पर रख दीजेगा रखने वाद यहां से save कर देजेगा तो यहां file भी आपका यहां पर देखे आ चुका है तो इस से क्या हता है कि हम अपने desktop का तीन तरीके से skill sort ले सकते हैं अगर आपको भी लेना आओ तो अमारे इस वीडियो को पुरा देखेएगा तो आपको यह वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा आओ तो अमारे वीडियो को लाइक करें सेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें